हाय दोस्तों, class 10th का, क्लास 12th का आज रिजल्ट आ जाएगा आप सभी का 2024 class 10th, class 12th, MP board का। दोस्तों आज कुछ बताना चाहता हूँ रिजल्ट आने से पहले, और चाहता हूँ कि आप हर स्टूडेंट में ये बच्चे को, हर बच्चे को ये वीडियो शेयर करें, हर माँ बाप को ये वीडियो शेयर करें, हर टीचर को ये वीडियो शेयर करें। बहुत ज़रूरी वीडियो है और मैं चाहता हूँ कि रिजल्ट से पहले देख लें ये सब। मुझे याद है जब मेरा रिजल्ट आया था तो मैं बहुत ज़्यादा घबराहट में था, बहुत ज़्यादा, और ट्वेल्थ में ये घबराहट मेरी बहुत ज़्यादा थी क्योंकि मुझे एक एक्सपेक्टेशन थी कि मैं 85 एबव परसेंटेज लाऊंगा, क्योंकि मेरे जो तीन मेन सब्जेक्ट्स थे वो बहुत शानदार गए थे, उनमें मैंने हंड्रेड हंड्रेड का करके आया था मैं, और मेरे तीनों सब्जेक्ट में 85 के ऊपर ही हैं, तो मतलब तीनों सब्जेक्ट में मेरे अगर मार्क्स जोड़े जाएँ तो 260 प्लस जाते हैं मेरे मार्क्स तीन सब्जेक्ट्स के, अकाउंट, बिजनेस और इकोनॉमिक्स। पर मेरे साथ हुआ क्या कि हिंदी इंग्लिश में आ, मेरे मार्क्स बहुत कम आए और परसेंटेज मेरा 70 की लाइन में चला गया। मुझे बहुत दुख हुआ, बहुत दुख, और आ, ये रिग्रेट कहीं ना कहीं आ, अब तो नहीं रहता ये रिग्रेट मेरे आ, मेरे को, पर ये रिग्रेट आज भी थोड़ा सा ये रहता है कि यार मैं थोड़ी सी और प्रिपरेशन कर लेता अच्छा रहता, हिंदी इंग्लिश में मेरे को फोकस कर लेना चाहिए था। मैं आपको बताना क्या चाहता हूँ वो समझो आप दोस्तों। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ यार कि ना आप फालतू अपने से खुद से एक्सपेक्टेशन मत पालना कोई। ये मेरे को खुद से एक्सपेक्टेशन थी कि मैं 85 एबव लाऊंगा और उस 85 परसेंटेज पर मैंने अपनी ज़िंदगी का निर्माण कर लिया था कि अगर मेरी 85 आ जाएगी ना तो फिर मेरे को ये होगा वो होगा, मेरे को पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे, देन उससे मैं लैपटॉप खरीदूंगा और फिर ऐसा होगा वैसा होगा, फिर ये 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 सारी चीज़ें मेरे दिमाग में थी, पर वो हुआ ही नहीं। और उस कंडीशन में अभी तो ये मेरे पास मोबाइल है, आ, तो उस समय तो मेरे पास मोबाइल भी नहीं था। तो वही है कि हमने मैंने कोई एक्सपेक्टेशन बांधी, उससे मैंने सोचा अगर ऐसा हो जाएगा तो मैं ऐसा कर लूँगा वैसा कर लूँगा फिर ऐसा, और एक झटके में जैसे ही वो एक्सपेक्टेशन टूटी, पूरे सपने थे जो बिखर गए। कम से कम 10-11 सपने थे जो मैंने लिख रखे थे, वो सब बिखर गए एक बार में। तो एक्सपेक्टेशन तो आप बांधो ही मत। आज बहुत सारे बच्चे फेल हो जाएंगे, बहुत सारे बच्चे पास हो जाएंगे, बहुत सारे बच्चे 90 अबव लाएंगे, 80 अबव लाएंगे, 85 अबव लाएंगे, बहुत सारे बच्चों को पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे, लैपटॉप मिलेगा, फिर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, स्कूल में सम्मान होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सब कुछ होगा। जो बहुत अच्छी परसेंटेज लाएंगे उनमें दिक्कत नहीं है, जो मेरे जैसे मान के चलिए 85 से कम लाएंगे उनको दुख होगा, रिग्रेट होगा। मुझे भी ये फील हुआ था कि यार मेरा तो ज़िंदगी ख़राब हो गई, ख़त्म हो गई, मतलब मैं 85 नहीं ला पाया, क्योंकि हम ना उसके बेस पर अपने सपने देख लेते हैं, उस परसेंटेज के बेस पर।
पर फिर मैंने खुद को संभाला धीरे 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 करके और then मैं आगे बढ़ा। मैं आपको भी यही सलाह दूँगा दोस्तों, भले आप में से बच्चे फेल हो जाए, मैं नहीं चाहूँगा कि कोई बच्चा फेल हो, पर होगा ज़रूर। बहुत सारे बच्चों के फेल होंगे, बहुत सारे बच्चों की सप्लीमेंट्री आएगी, बहुत सारे बच्चे जिन्होंने जो टारगेट बना रखा था परसेंटेज का उससे कम परसेंटेज लाएँगे। निराश मत होना दोस्तों, बिल्कुल निराश मत होना। जानता हूँ आपके माँ बाप की एक्सपेक्टेशन भी है, बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस होती है माँ बाप की। माँ बाप को लगता है कि उनका लड़का ही है, उनकी लड़की ही है जो कलेक्टर बनने योग्य है या जो सबसे बड़ी सी बड़ी पोस्ट पे जाने योग्य है। हर माँ बाप को यही लगता है और हर माँ को ये लगता है कि उसका बेटा पेपर निकाल ही लेगा या उसी का बच्चा टॉप करेगा। तो ये उनका सोचना होता है। मैं गलत नहीं कहूँगा उनके सोचने को बिल्कुल भी। वो एक अच्छा आपके लिए भविष्य सोचते हैं, एक अच्छा आपके लिए पॉजिटिव सोचते हैं, कोई तो है आपके लिए जो पॉजिटिव सोचता है। पर बात घूम के आ जाती है कि हमने एग्जाम में क्या किया ये हम जानते हैं, हमने कितनी पढ़ाई की ये हम जानते हैं, हमारा काब, हमारी काबिलियत कितनी है ये हम जानते हैं। मैं जानता हूँ दोस्तों, इस दुनिया में आया हर एक बच्चा, हर एक लड़की, हर एक लड़का स्पेशल है, है ना। हम हमारे आ, हम अगर हम बात करें तो हम एक जैसे ही रहते हैं सब, है ना। पर हमारे वर्क जो होता है, हमारा जो काम जो होता है, वो हमारे जो कार्य जो होता है, हमारा जो दिमाग होता है, वो सबका अलग अलग रहता है। मतलब सबका सेम होता है पर चलता अलग अलग है, करेक्ट ना। तो मैं वही बोल रहा हूँ, आप अपने टैलेंट को बाहर निकालने की कोशिश करिए। यदि आपको नहीं पता कि आप क्या अच्छा करते हैं तो उसको खोजने की कोशिश करिए। याद रखिए, ये ट्वेल्थ के मार्क्स, ये टेंथ के मार्क्स कहीं मायने नहीं रखेंगे। कुछ जगह मायने रखते हैं, पचास पचपन परसेंट होना चाहिए, ये कायदा कहता है, पर ठीक है ना, अगर इससे भी कम आई या हम फेल भी हो गए तो हम फिर कोशिश करेंगे। जी हाँ, आपको खड़ा होना पड़ेगा दोस्तों। आप ये मत सोचना बिल्कुल भी कि आपके माँ बाप आपको ज़िंदगी भर बैठ का बैठा के खिला लेंगे, नहीं। माँ बाप एक समय तक आपके बैठा के खिलाते हैं और मैं लिटरली बताऊँ, एक समय के बाद एक समय ऐसा आता है कि जब आपके माँ बाप भी आपसे चिढ़ने लगते हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा डायरेक्टली कि डायरेक्ट चिढ़ने लगते हैं, हल्का हल्का आपको इनडायरेक्ट वे में महसूस होने लगता है कि यार कहीं ना कहीं चिढ़ रहे हैं। और जब सिर से ऊपर पानी चला जाता है तो फिर आपको समझ में और अच्छे से आने लगता है। अपनी बात को मैं ज़्यादा इधर उधर ना ले जाते हुए एक सही पॉइंट पर ला के रखूँ तो मैं आपसे बस इतना कहूँगा दोस्तों, रिजल्ट चाहे कुछ भी हो, कुछ भी हो, आप सभी में फेल हो जाएं, सारे पांचों पेपर में, छहों पेपर में, पर हार इस बात से मत मानना कि यार अब मैं ज़िंदगी में कुछ कर नहीं पाऊँगा। नहीं, आप बहुत कुछ कर पाओगे अपनी ज़िंदगी में। आप खुद को खोजने की कोशिश करो, खुद को, कि आप क्या अच्छा कर सकते हो। आप किसी को गाइड अच्छा कर सकते हो। हो सकता है कि आप दुकान अच्छी चला सको, कोई बुराई नहीं है। हो सकता है कि आपकी मार्केटिंग स्किल्स बहुत अच्छी हो, आपकी सेल्स स्टिक, आप बेचने, आप प्रोडक्ट को बहुत अच्छे से बेच लेते हो, आप सामने वाले को कन्विंस बहुत अच्छे से कर लेते हो। हो सकता है कि आपकी पब्लिक स्पीकिंग बहुत अच्छी हो, है ना। हो सकता है कि आप भाषण बहुत अच्छा देते हो, है ना। तो आपके पास कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे आपको। हो सकता है आप अच्छे स्पोर्ट्स में हो, आप अच्छे डांसर हो, आप अच्छा गाना गा लेते हो, बहुत सारी चीज़ें हैं करने को, बस आपको खोजना है। ऐसा मत सोचना कि यार मैं तो ये भी कर लेता हूँ, ये भी कर लेता हूँ, वो भी कर लेता हूँ। नहीं, आप एक ऐसी चीज़ अपनी यूनिक अंदर से सोचिए जिस पे आप काम भी कर सकते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, जो चीज़ आप खोजेंगे उस पर आपको जी तोड़ मेहनत करनी पड़ेगी और उस पर समय देना पड़ेगा। जब ये तीनों चीज़ें आप करेंगे ना तो आप डेफिनेटली सक्सेसफुल होंगे एक दिन। आज भले आप अनसक्सेसफुल हैं, मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूँ जो आज फेल हो जाएंगे, जो आप सस-, जिनके आज सप्ली आ जाएगी, जिनके आज चालीस पचास साठ परसेंटेज आएंगे, बिल्कुल निराश होने की ज़रूरत नहीं है। भले आपका दोस्त आज, अ, कलेक्टर की तैयारी करे, नब्बे परसेंट पंचानवे परसेंट लाने की बात आप नहीं कर पा रहे, आपके माँ बाप बोल रहे हैं तेरे से तो ये पास तो हुआ नहीं तो कलेक्टर क्या बनेगा, ठीक है ना, it's okay, कोई दिक्कत नहीं है यार, क्या हो गया कलेक्टर नहीं बने तो ऐसी तैसी, नहीं बने तो नहीं बने, कुछ और अच्छा बन जाएंगे। याद रखिएगा दोस्तों, अगर आज आप डिमोटिवेट हो गए और आज अगर आपने कहीं ना कहीं ये सोच लिया कि मैं अब ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाऊंगा या मैं अब पूरी तरीके से ख़त्म हो गया, तो लिटरली बता रहा हूँ आप ख़त्म हो जाएंगे। और वहीं आप अगर आप ये सोचते हैं कि यार मैं ठीक है, कोई बात नहीं, मैं पीछे गिरा हूँ, मैं फिर गिरा हूँ, मैं कोई दिक्कत नहीं, मैं खूब मेहनत करूँगा, मैं फिर आगे आऊँगा, मैं खूब मेहनत करूँगा, मैं फिर आगे आऊँगा, विदाउट किसी ईगो के, विदाउट किसी कोई घमंड के, मतलब हमको सब कुछ हटा देना है अपनी ज़िंदगी से ये सब, हमको सिर्फ फोकस करना है हम पर, खुद पर, एक विश्वास के साथ कि हाँ मैं भी ज़िंदगी में कुछ कर सकता हूँ। किसी को दिखाने के लिए नहीं, कब तक दिखाओगे यार, किन बेवकूफ़ों को दिखाओगे, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुम लोगों से, तुम्हारे दिखावे से। खुद को, खुद के लिए, खुद के लिए, खुद को, खुद के दिखाने के लिए कि यार मैं ये भी कर सकता हूँ। और जो लोग ये सोचते हैं कि अब मैं अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लेता हूँ, मेरे तो फेल हो गया मैं ट्वेल्थ में, पिछले दो साल से फेल हो रहा हूँ मैं ट्वेल्थ में, पिछले तीन साल से फेल हो रहा हूँ मैं ट्वेल्थ में, अब तो मैं अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लेता हूँ। नहीं दोस्त, आप दिल पे हाथ रख के बोलिए कि आपने मेहनत की थी अच्छे से, आंसर निकल के आ जाएगा आपके सामने, क्योंकि जो मेहनत करता है ना दोस्तों वो ज़रूर आगे निकलता है। और एक बात और जोड़ना चाहूँगा इसी के साथ, हो सकता है कि कोई बच्चा पढ़ाई में अच्छा नहीं हो तो आप उससे बोलिए कि यार तू भाई तू क्या करना चाहता है तू वो कर ले, तो वो कर लेगा जो काम वो करना चाहता है। क्यों हम सबको एक ही रास्ते पर चलाने पर तुले रहते हैं ज़िंदगी पर? हम चाहते हैं कि यार हम नहीं चल पाए, मेरी जगह तू चलेगा उस रास्ते पर। क्यों ऐसा मत करिए। कोई अगर आज सक्सेसफुल ऑफिसर बन गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसी रास्ते पर हम अगर उस बच्चे को चलाएंगे तो वो भी आगे जाके बन जाएगा। अरे वो उससे आगे जाने की हिम्मत रखता है, उस, उस टुच्चे से ऑफिसर जो बन गया ना जाने कैसे, उससे आगे जाने की हिम्मत रखता है वो। याद रखिएगा दोस्तों, बिल्कुल भी हार मत मानिएगा, बिल्कुल भी एक परसेंट भी, कहीं से भी आपको ये लगे कि यार मैं डिमोटिवेट फील हो रहा हूँ, ये क्या मेरे को बहुत लो फील हो रहा है, मेरा ख़त्म करने को खुद को मन कर रहा है, तो ये ख़त्म करने वाली चीज़ कितनी बड़ी है सोचो आप। कोई जो सुसाइड कर लेते हैं बच्चे, वो कितनी हिम्मत दिखाते हैं, वही हिम्मत वो अपने अंदर खुद को खोजने के लिए निकालें, उस पर काम करें तो वो ज़्यादा अच्छा है। आप एक सोचिए, एक बच्चा या एक बच्ची सुसाइड कर लेती है, खुद को ख़त्म कर लेती है, तो वो कितना पीड़ादायक, कितना कष्टदायक रहता है उसके माँ बाप के लिए। पर यदि वो फेल होने के बाद वो खुद को खोज लेती या खोज लेता और उस पर मेहनत करता, और उस, क्योंकि मेहनत का फल ज़रूर मिलता है। भले ये कहा जाता है कि मेहनत करो फल की चिंता मत करो, पर जो मेहनत करता है ईमानदारी से उसे कुछ ना कुछ मिलता ज़रूर है, ये याद रखना आप। बस दोस्तों मैं यहीं तक यही बात यहीं तक बोलूँगा। यहाँ तक जिसने सुना है वो शायद मेरी बातों को थोड़ा भी समझ पाएगा ना, तो उसे कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। और अगर आपको फिर भी लो फील होता है, दिक्कत होती है, आप डिमोटिवेट फील होते हैं, सामने ही आपके व्हाट्सअप नंबर है स्क्रीन पर ही, उस पर मेरे को मैसेज करिए, कॉल करिए, मैं कॉल तो नहीं लगेगा, मैसेज कर दीजिए, मैं ज़रूर आपसे बात करूंगा, ज़रूर आपसे आपको हर एक चीज़ समझाने की कोशिश करूंगा जो मेरे से हो सकेगा। पर इस टाइप के स्टेप्स आप बिल्कुल मत उठाइएगा, क्योंकि याद रखिएगा एक रिजल्ट आपकी ज़िंदगी डिसाइड नहीं करता। आज जो नब्बे परसेंट, पंचानवे परसेंट और मैं कहता हूँ ninety nine point nine percent भी लाएगा ना, आज जो ninety nine point nine, ninety nine point nine percent भी लाएगा ना, उसकी भी कोई गारंटी नहीं है कि आगे जाके वो कोई अच्छा बिजनेस कर पाएगा नहीं कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, कोई अच्छी नौकरी कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, याद रखना। और आज जो फेल होगा सारे सब्जेक्टों में, उसका भी ये पक्का नहीं है कि वो आगे जाकर उसे कुछ, क्योंकि लोग बाग तो ये समझेंगे कि यार उसे तो कुछ मिलेगा ही नहीं, कि हो सकता है पर उसे ही सब कुछ मिले आगे जाकर। विश्वास करिए खुद पर, खोजिए, उस पर मेहनत करिए, उस पर समय दीजिए। याद रखिए इन सारी चीज़ों को हटा दीजिए, इस ईगो को, इस नफ़रत को, इस, इस घमंड को हटा दीजिए, इस दिखावे को, ये जो आजकल दिखावा इतने चरम पे है ना, हटा दीजिए इस चीज़ों को। कुछ भी दिक्कत हो मेरे को इस नंबर पर व्हाट्सअप करिएगा। All the very best all of you. मैं चाहता हूं कि आप सभी का स्कोर बहुत अच्छा आए, मैं चाहता हूं आप सभी लोग पास हो जाएं, और मैं चाहता हूं कि आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें, सिर्फ आपके घर वाले और आपके रिलेटिव को दिखाने के लिए नहीं, खुद कुछ कर दिखाने के लिए, इस सोसाइटी के लिए जो इतने बड़े लेवल पर करप्शन फैला हुआ है, इतने बड़े लेवल पर गंदगी फैली हुई है, उसको हटाने के लिए। खुद सोचना इस बात को, इस वीडियो को देखने के बाद विश्वास रखना, अंत में जीत उसी सच, सच्चे इंसान की होती है जो शुरू तक, शुरू से लेकर अंत तक सच ही बोला है। जीत उसी की ही होती है, याद रखना। All the very best all of you.